अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं जो chivda namkeen होती है उसकी रेसिपी, जो मार्केट में आपको बहुत महंगी मिलेगी, मगर अगर आप इसको घर में घर में रखी हुई चीज़ों से बनाएंगे तो इंशाअल्लाह बहुत ही कम बजट में बहुत ही अच्छी, बाज़ार से कहीं ज़्यादा अच्छी नमकीन बनकर तैयार होगी। तो यहाँ पर हमने दो कप पोहा ले लिया है। पोहा आपको मार्केट में आराम से कहीं भी मिल जाएगा। हम इसको एक कंटेनर में डालकर छान लेंगे। इसको ये देखिए कि जो भी इसका छोटा मोटा टुकड़ा होगा वो निकल जाएगा। तो यहाँ हम इसके लिए एक मसाला बना लेते हैं पहले। तो यहाँ पर हमने ली है क्वार्टर टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्च। अगर आप ये नहीं डालना चाहते तो आप इसकी जगह हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। और यहाँ हमने लिया है काला नमक, आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। ये हमने ली है काली मिर्च का पाउडर पिसा हुआ, क्वार्टर ही लेना है। और यहाँ पर हमने हाफ़ टेबल स्पून लिया है अमचूर पाउडर और हाफ़ टेबल स्पून लिया है चाट मसाला। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये बन चुका है बहुत ही चटपटा सा मसाला। तो इसको एक साइड में रख देंगे और चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं अब। और इसमें थोड़ा सा हमने डाल दिया है सफ़ेद नमक, जो आप नॉर्मली खाया जाता है वो वाला नमक डाल दिया है और ये बहुत अच्छा मसाला बनकर तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर हमने ले लिया है एक कढ़ाई और इसमें डाल देंगे, यहाँ हमने देसी घी डाला है। अगर आप चाहें तो ऑयल में भी बना सकते हैं, मगर देसी घी में इसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर हमने बिल्कुल मीडियम लो फ्लेम कर दी है और जिससे ये पोहा जले नहीं और इसको पाँच से छः मिनट बहुत ही अच्छे से भून लें, ये लगे भी नहीं और जले भी नहीं, और जिससे इसका टेस्ट भी अच्छा आ जाए और ये बहुत कुरकुरा सा हो जाए। बहुत अच्छे से यहाँ पर भुन चुका है, पाँच से छः मिनट हो चुकी हैं इसको भुनते हुए। ये अच्छे से भुन गया है। अब इसमें इसको निकालने के बाद यहाँ पर हमने और तेल ऑयल घी डाला है, देसी घी, और इसमें डाल दिए हैं मखाने। मखाने को भी हम देसी घी में ही भूनेंगे और बिल्कुल ऐसे ही भूनेंगे जिस, जिस जब तक ये अच्छे से क्रिस्पी नहीं हो जाती तब तक इनको भूनते रहेंगे। और जब ये क्रिस्पी हो जाए तो इनको बाहर निकाल लेंगे। और ऐसे ही इसमें बचे हुए ऑयल में इसमें डाल देंगे हम ये मूंगफली। ये कच्ची मूंगफली है, यहाँ पर हमने आधा कप ये मूंगफली ली है और इसको भी इतना भूनना है जब तक ये अंदर तक नहीं भुन जाते तब तक इसको भूनते रहना है, क्योंकि इसका टेस्ट अगर अंदर से नहीं भुनेंगी तो इसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो यहाँ पर हमने ये भुने हुए चने ले लिए हैं जो इसमें हम ये डालकर और अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे हमारी रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
और यहाँ पर हमने डाले हैं एक कटोरी काजू और बादाम और ये हमने कुछ नारियल के पीस काट लिए थे। इस तरह से इसको भी हम डालकर अच्छे से भून लेंगे। जब तक थोड़ा सा इनका कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक इसको भूनते रहेंगे। जब इनका कलर चेंज हो जाएगा नारियल का, काजू बादाम का, तो हम इसको बाहर निकाल लेंगे। सिर्फ कलर चेंज करना है, इनको जलाना नहीं है। तो यहाँ हमने हाफ कप डाली है किशमिश। अगर आपको पसंद नहीं है और कुछ पसंद है तो आप और भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। ये चिड़वा बाज़ार में जो बहुत महंगा मिलता है, आप आसानी से इसको घर में बहुत ही कम बजट में बना सकते हैं घर के सामान से। ये सब सामान हर किसी के घर में होते हैं, आप बहुत ही आसानी से ये टी टाइम के लिए बना सकते हैं। और ये इसमें कुछ भी ऐसा नहीं डला जो आपको नुकसान देगा। सब हमने इस यही ख्याल करते हुए पकाया है, डाला है इसमें कि आपको इसमें कुछ भी चीज़ नुकसान नहीं दे। ये हमने डाले हैं करी पत्ता और यहाँ पर हमने डाली है राई। तो करी पत्ता भी बहुत फ़ायदेमंद है और ये जो हमने मसाला बनाकर रखा था ये भी हमने इसमें डाल दिया है और इसको बहुत ही हल्के से उसमें भूनना है, इसको जलाना नहीं है। यहाँ पर हमने गैस को बंद कर दिया था। करी पत्ता भी अच्छे से सख्त हो चुका है। तो अब ये देखिएगा, जिस इसी में हमने डाल दिए हैं मखाने तले हुए और इसी में ये सब मसाला डाल देंगे और इसको अच्छे से फिर मिक्स करेंगे बहुत हल्के हाथों से, जिससे ये जो हमने पोहा है, है जो रोस्ट किया था ये टूटे नहीं, क्योंकि बहुत जल्दी टूट जाता है। और इसको और अच्छा टेस्ट देने के लिए जैसे मार्केट में मिलता है खट्टा मीठा, तो इसमें हमने दो चम्मच डाले हैं पिसी हुई चीनी के। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं, खट्टा ही खाना पसंद करते हैं चटपटा, तो आप ऐसे ही रख सकते हैं, मगर इसका टेस्ट इस चीनी डालने से बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। अगर आप इस तरह से पका कर खाएंगे तो वो बनाकर आप चिड़वा बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगा इंशाअल्लाह। ये बहुत ही ईजी बनने वाली रेसिपी है और आप इसको टी टाइम में आराम से कैसे भी खा सकते हैं। हल्की फुल्की भूख में भी ये बहुत अच्छा लगेगा। अल्लाह हाफिज़।